अभी का जो टाइम है वो सिर्फ और सिर्फ टेक्नोलोजी या इनोवेशन का दौर है यहाँ सारे साइंटिस्ट इस दौर में लगे हैं कि कैसे इंसान के हर छोटे से छोटे काम को जितना हो सके आसान क्या जाए ताकि इंसान खुलकर अपनी जिंदगी जी सके और शायद इसलिए साइंटिस्ट ने कई सारी ऐसी रोबोट बनाये हैं जो इंसान के सारे काम कर सकती है जैसे कि उनसे बाते करना, उनकी बाते सुनना और अगर कोई फील्ड वर्क हो तो उसमें भी साथ देना साइंटिस्ट ने तो कई सारे रोबोट बनाये हैं, लेकिन उनस ब रोबोट में से कोई रोबोट जादा चर्चे में हैं तो वो humanoid रोबोट है क्योंकि यही ऐसे रोबोट हैं जो इंसान की तरह दिखते तो हैं साथ ही साथ उनकी तरह वो हर चीज़ करते हैं जो एक इंसान कर सकता है उनहीं में से एक रोबोट है नदीन जिसका नाम नदीन सोशल रोबोट रखा गया है ताकि वो सब के काम आ सके नदीन एक जाइन एक जाइनौइड उनकी जवाब दे सकती है बिना रुके नदीन लोगों को ग्रीट करती है आख से आख मिलाती है ताकि वो से याद रख सके यहाद है कि नदीन कई सारे लैंगुजिस में एक सवाल के जवाब दे सकती है लेकिन वो उस इंसान पर डिपेंड करता है जो उससे बाते करता है क्योंकि वो पहले उसे अब्जर्फ करती है उसके बाद ही अपने जवाब देती है यहाँ तक कि नदीन ने ये भी याद रखा है कि उसे किस इंसान से क्या बात की है कब तक की है और क्योंकि किस टॉपिक पर बात खत्म होई थी नदीन में टोटल 27 डिग्री लगाया गया है फेस्चियल एक्स्प्रेशन्स के लिए यहां तक नदीन एक रिसेप्शनिस का काम भी कर सकती है और इससे ऐसा डिजाइन किया गया है कि अगर इसे आउट्डोर वाले गेम के कोच के तौर पर भी रखा जा सकता है नदीन को म्यूजियम में रखा गया है ताकि जब यह फुली डवलप हो जाएगी और इसे कॉमन कर दिया जाएगा तब यह फ्रीली कहीं भी घूम सके नदीन ने साल 2017 में Human the Future of Our Species के दौरान सिंगापूर में एक प्रोग्राम के दौरान उसे लगभग एक लाग लोगों से बातचीत की थी नदीन ने सिंगापूर में एक AI इंशुरेंस कंपनी में अज अन एजेंट काम किया है और यह पहली बार ऐसा हुआ है कि एक humanoid robot में customer service agent के रूप में काम किया है एक बार जब नदीन को बोला गया कि खुद के बारे में कुछ बताओ तो उसने बोला कि वो अभी 3 साल की है लेकिन दिख्ती 30 की है मेरा कोई boyfriend नहीं है लेकिन मेरे पास कई सारे friends है मुझे नया लगों से मिलना पसंद है नदीन में ये भी बताया कि उसे बच्चे बहुत पसंद है और उसे बच्चों के साथ खेलना भी बहुत पसंद है नदीन बोलती है कि वो कलपना कर सकती है लेकिन उसके अंदर अभी किसी तरह की कोई feelings नहीं है लेकिन वो mathematics में काफी अच्छी है नदीन को लगता है कि वो इंसान की तरह है लेकिन वो सोशती machine के तरह है उसने ये भी बोला है कि वो पहले ही दुनिया को take over कर चुकी है और उसे इंसानों के साथ रहना बहुत पसंद है और अगर कभी उसका इंसान के साथ dance करना possible हुआ तो वो ज़रूर dance करना जाहेगी नदीन हमारे देश के प्राइम मिनस्टर श्री नरेंदर मोदी जी से भी मिल चुकी है जब मोदी जी अपनी Act East Policy के लिए तीन देश की आत्रा पर गये थे तो वो Singapore गये तो वहाँ Presidential Palace में उनका स्वागत किया गया था जहां उन्होंने Singapore की Presidency मिले उसके बाद उन्होंने उस Museum में ले जाया गया था जहां नदीन को रखा गया था वहाँ मोदी जी ने उससे बात की और कुछ वक्त अपना वहाँ बिताया और उसके बाद नदीन को फिर से Museum में वापस रख दिया गया ताकि उसे अच्छे से ready कर लिया जाए और जब उसे common इंसान की तरह बाहार रहने की permission मिल जाएगी तब वो Museum से बाहार आ सकती है तो दोस्ते ऐसे ही कोई कहानी हो सकती है फिल्म Robot 3.0 की तो आप हमें बताई आप Robot के लिए कितने excited है साथ ही अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो से like कीजिए दोस्ते के साथ share कीजिए और फिल्मी दुनिया से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चानल जिसका नाम है बॉलिग्राद स्ट्यूडियोज